रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। यूपी समेत इन राज्यों में 24 घंटे के अंदर होगी भारी बारिश, ओलावृष्टि की भी संभावना। जी हां दोस्तों, निसर्ग चक्रवाती तूफान गुजरात और महाराष्ट्र में तबाही मचाने के बाद आगे बढ़ गया है। इस तूफान की वजह से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कई इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। वहीं मौसम विभाग ने उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही ओलावृष्टि की भी संभावना जताई है। बारिश की वजह से अगले कई दिनों तक भीषण गर्मी से राहत मिलेगी। इससे धान की फसल को भी फायदा पहुंचेगा। पूर्वी उत्तर प्रदेश में चलेंगी तेज हवाएं। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों के अंदर पूर्वी उत्तर प्रदेश में भारी बारिश की संभावना है। ऐसा ही हाल पूर्वी राजस्थान में भी रहने की उम्मीद है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव में पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र और उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में गरज के साथ बारिश हो सकती है। इसके साथ ही अगले 48 घंटों में तेज आंधी और ओलावृष्टि की संभावना जताई गई है, जिसको देखते हुए पूर्वी उत्तर प्रदेश और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं राजस्थान की राजधानी जयपुर समेत कई इलाकों में धूल भरी आंधी भी आ सकती है। पंजाब और हरियाणा में भी बारिश। पंजाब और हरियाणा में भी अगले दो दिन दो तीन दिनों तक हल्की बारिश हो सकती है। आईएमडी के ताज़ा बुलेटिन के मुताबिक सोनीपत, गोहाना, गन्नौर, बागपत, बड़ौत, मोदीनगर, मेरठ, फतेहाबाद, आदमपुर, नरवाना, कैथल, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, शामली, हिसार, हांसी, मेहम, भिवानी, जींद, लोहारू, सादुलपुर, पिलानी, सोहना, होडल, पलवल, मानेसर, गुरुग्राम, फरीदाबाद, बहादुरगढ़, झज्जर और दक्षिण पश्चिम के कुछ स्थानों पर भारी बारिश की आशंका है। महाराष्ट्र और गुजरात में तूफान का कहर। महाराष्ट्र और गुजरात में निसर्ग तूफान ने दो दिनों में काफी कहर बरसाया है। बुधवार को दोपहर एक से तीन बजे के बीच महाराष्ट्र में तूफान का लैंडफॉल हुआ। इस दौरान 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही।